अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha, सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका jyotish disha सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड santosh santoshi। आज चर्चा मां त्रिपुरभैरवी, छठी देवी त्रिपुरभैरवी के विषय में। छठी देवी मतलब शुक्र के विषय में। आज मां त्रिपुरभैरवी के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कैसे आपकी कुंडली का शुक्र मां त्रिपुरभैरवी दस महाविद्याओं में छठी महादेवी के विषय में पूजी जाने वाली त्रिपुरभैरवी के विषय में कैसे हम एक साधना करके अपने कुंडली के शुक्र नामक ग्रह को संतुलित कर सकते हैं, बैलेंस कर सकते हैं। ये जानकारी हम देने वाले हैं। तीव्र साधनात्मक स्वरूप मां त्रिपुरभैरवी का है। जो भी बाधा आपके जीवन में आती है, बाधा आती कहां है? उपलब्धि के समय में। जब हम प्राप्ति के निमित्त प्रयास करते हैं, उस दौरान जो अवरोध आते हैं, जो बाधाएं आती हैं, उन समस्त अवरोधों और बाधाओं को हम मां त्रिपुरभैरवी के साधना के द्वारा सुगम कर सकते हैं, शुभ कर सकते हैं। अगर आपको आपके जीवन में यश, सम्मान और प्रतिष्ठा, वर्चस्व नहीं प्राप्त हो रहा है तो आप मां त्रिपुरभैरवी की साधना कर सकते हैं। मित्रों, इन दस महाविद्याओं की साधना आपको आपके जीवन में एक लेबल देती है, एक उपलब्धि देती है, एक प्राप्ति देती है।
ये दस महाविद्याएं हमें नहीं पता था कि हम कभी इस पर कार्यक्रम करेंगे। विगत ग्यारह वर्षों से टेलीविजन में सेवा करने के दौरान हमने कभी दस महाविद्याओं पर कोई कार्यक्रम नहीं किया था। आपके संपर्क में आने के साथ हम इस पर कार्यक्रम भी कर रहे हैं और हम इस पर शोध भी कर रहे हैं। अब हमें एहसास होता है कि हम कैसे कार्यक्रम कर सकते थे जब तक वो माएँ हमें चाहती ही नहीं थी। उन माओं का प्यार हमें मिला, उन माओं के उस उपलब्धि तक हम पहुंचे और हमने सब कुछ आरंभ कर दिया। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। राम। जो प्रसंग प्राप्त होता है पुराणों के द्वारा, उसमें जब प्रजापति दक्ष ने यज्ञ का आयोजन किया और भगवान शिव और उनकी अपनी पुत्री सती को उन्होंने निमंत्रण नहीं दिया, तो उचित सम्मान ना अपने पति और अपने अपने लिए उचित सम्मान ना प्राप्त करने के कारण सती को क्रोध आया और प्रचंड स्वरूप दिखाकर वहां से वो जाने लग गई। और अलग-अलग दिशाओं में मार्ग अवरुद्ध करके भगवान शिव को जाने से रोका। जब तो जो दक्षिण दिशा में अवरोध किया, मां सती के आदेशानुसार भगवान शिव के स्वरूप को वही त्रिपुरभैरवी थी। शत्रुओं का दलन करने वाली त्रिजगत तारिणी षट कर्मों में उपास्य। षट कर्म कौन? तंत्र साधना के वो देवी त्रिपुरभैरवी। पंचमी जो विद्या छिन्नमस्ता थी उनकी, उनका संबंध महाप्रलय से अगर है तो त्रिपुरभैरवी का संबंध नित्य प्रलय से है। हर रोज प्रलय लीजिए।
राज राजेश्वरी भुवनेश्वरी जिस प्रकार से तीनों भुवनों की जल थल आकाश की पदार्थों की रक्षा करती हैं, उसी प्रकार त्रिपुरभैरवी उन सभी पदार्थों का नाश करती हैं। त्रिभुवन के क्षणिक पदार्थों का प्रतिक्षण विनाश इसी शक्ति पर निर्भर करता है। ये वो शक्ति है जो हर क्षण उन चीजों का नाश करता है। एक ध्यान के लिए मंत्र निकाला था, खोजा था आपके शोध के लिए। उद्व्यानु सहस्त्रकांतिमं रूपणा क्षौम्या शिरोमालिकां रक्तालिप्त पयोधरां जपवटीं विद्यामहतीं वरं हस्ताब्जधय दधीं त्रिनेत्र विलसदुत्तवारिणीं श्रियं देवीं वद्यं हिमांशु रत्न मुकुटां वंदे रविंद्र स्थिताम। ये दिव्य मंत्र सुन लिया आपने, श्रवण कर लिया, यही अपने आप में एक दिव्य त्रिपुरभैरवी की साधना है। एक दिव्य तंत्र साधना हम बताएंगे बस थोड़ी ही देर में। हमने आपसे वचन, हमने आपको वचन दिया था कि जो समस्त नौ दिनों में तेरह से इक्कीस तक हर दिन एक दिव्य साधना हम बताएंगे जो कुछ भी ना रहते हुए भी आपको एक दिव्यता प्रदान करेगा, एक उच्चता प्रदान करेगा। वो दिव्य साधना हम आपको बताने, बताएंगे। इन समस्त विषयों पर हम आपको एक दिव्यता देने जा रहे हैं। थोड़ा सा इंतजार करिएगा। ये सारी चीजें हमने आपको बताया। भगवती त्रिपुरभैरवी के विषय में महाभैरव की ही शक्ति है, मूल शक्ति होने के कारण सहस्त्र गुणा तीव्र और क्रियाशील रहती हैं माँ त्रिपुरभैरवी। थोड़ा सा आपको प्रतीक्षा करना पड़ेगा, एक दिव्यता हम आपको बताने जा रहे हैं, थोड़ा इंतजार करिएगा। लेकिन आज जो विषय वस्तु लेकर के हम आए हैं वो विषय वस्तु शुक्र से संबंध रखता है। शुक्र तंत्र है। मैं आपको बताता हूं, जहां शक्ति है वहां शुक्र है, जहां शक्ति है वही शुक्र है।
ये दिव्यता आपके लिए, ये शुभता आपके लिए, ये उच्चता आपके लिए, ये प्रभुता आपके लिए। अस्य त्रिपुरभैरवी मंत्रस्य दक्षिणामूर्ति ऋषि शक्ति छंदः त्रिपुरभैरवी देवता ऐं बीज ह्रीं शक्ति क्लीं कीलम कीलकम मम अभीष्टम सिद्धये जिपि जपि विनियोगः। ये देख के बोल रहा हूं, जो हमने शास्त्रोक्त वर्णित इसकी शक्ति का विनियोग निकाला था। अब हम आपको एक प्रयोग ऐसा बताएंगे जिस प्रयोग के द्वारा शुक्र की शुभता आपको प्राप्त हो जाएगी। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, बोलो शक्ति श्री विनियोग की जय, जय हो त्रिपुरभैरवी की जय। मैया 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 जय हो। आप सबके किचन में चीनी उपलब्ध है। एक कटोरी लीजिए, सात चुटकी चीनी डालिए, सात बूंद सामान्य पीने वाला पानी डालिए और अंगूठा उस कटोरी में डाल दीजिए। चीनी और पानी बस, और कुछ भी नहीं। ओम ह्रीं त्रिपुरभैरवी नमः। ओम ह्रीं त्रिपुरभैरवी नमः। ओम ह्रीं त्रिपुरभैरवी नमः। ये मंत्र जपिए। गुप्त नवरात्रि का दिव्य समय और आपके एस्ट्रो फ्रेंड का साथ और बेहद शोधात्मक समय। समय का कोई बंधन नहीं है। सूर्योदय से पहले इस मंत्र का जाप करते रहिए। ये खास समय होता है गुप्त नवरात्रि, नवरात्रि का समय, सामान्य समय, कोई भी समय, पूर्णिमा का समय, दिव्य समय, कोई भी समय, आप समय का सदुपयोग करिए, इस दिव्यता को ग्रहण करिए और अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा। कल हम बताएंगे धूमावती के बारे में, फिर बगलामुखी, फिर मातंगी और कमला के बारे में। समस्त दस महाविद्याओं का ये दिव्य कार्यक्रम आप सबकी उपस्थिति के लिए अनिवार्यता प्रदान करता है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपके इस दिव्य प्यार के लिए। ये प्यार यूं ही बनाए रखिएगा। अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा। Good night, sugar dreams, take care. Shri Krishna, Shri Radhe.
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना।